हेलो फ्रेंड्स, रिक्रूटमेंट आ रही है Delhi subordinate services selection board की तरफ से। गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी ऑफ दिल्ली के अंडर ये रिक्रूटमेंट आती है। DSSSB की तरफ से रिक्रूटमेंट Notification निकाला गया है अलग अलग पोजीशंस के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट में। आप सभी भारतीय ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया की किसी भी स्टेट से आते हैं, किसी भी सिटी से आते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने की जो स्टार्टिंग डेट है वो 20 अप्रैल रखी गई है। 20 अप्रैल से लेकर नाइन्थ ऑफ मई तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। डिटेल में हम लोग इसके पूरे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे वैकेंसीज की। अलग अलग पोजीशन के लिए अलग अलग वैकेंसी है। किसी में छः है, किसी में एक है, किसी में आठ है, चौबीस, तेरह, ट्वेंटी थ्री, तीन, सिक्सटी एट। ये सबसे ज़्यादा जो है वो दिल्ली जल बोर्ड में रिक्रूटमेंट है, सिक्सटी एट वैकेंसी है। तो अलग अलग डिपार्टमेंट है यहाँ पे रिक्रूटमेंट है, जिसमें जो है वो दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन है, दिल्ली जल बोर्ड है, दिल्ली ट्रांसपोर्ट के अलावा जो है वो वुमेन एंड चिल्ड्रन प्रोटेक्शन में है रिक्रूटमेंट है। तो ये सारी रिक्रूटमेंट है। इसके अलावा दोस्तों ये रिक्रूटमेंट जो है वो नाइन्थ मई तक चलेगी। नाइन्थ मई तक आपको जो है वो इसके लिए आवेदन करना पड़ेगा और ऑनलाइन मोड से आपको आवेदन करना है, किसी और मेथड का इस्तेमाल मत करिएगा। वैकेंसीज की बात करते हैं और साथ में जो है वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं। डिपार्टमेंट जो है ये असिस्टेंट एक्टिविस्ट की रिक्रूटमेंट है दिल्ली जो है वो आर्चिव्स में, और यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अठारह से लेकर तीस साल तक एज का क्राइटेरिया रखा गया है। मैनेजर की सिविल में रिक्रूटमेंट है, डिग्री आपने कर रखी है सिविल इंजीनियरिंग में, आप अप्लाई कर सकते हैं। अट्ठारह से लेकर थर्टी फाइव ईयर तक आपकी एज होनी चाहिए, एक्सपीरियंस बिल्कुल भी मांगा नहीं गया है। इसके अलावा मैनेजर मैकेनिकल की रिक्रूटमेंट है, दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन में डिग्री कर रखी है मैकेनिकल में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ऑटोमोबाइल में कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर वैकेंसीज है, अठारह से पैंतीस साल तक एज का क्राइटेरिया रखा गया है। मैनेजर ट्रैफिक में रिक्रूटमेंट है, दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की तरफ से तेरह वैकेंसीज है। पोस्ट ग्रेजुएशन आपने कर रखी है किसी भी डिसिप्लिन में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। डिप्टी मैनेजर ट्रैफिक में रिक्रूटमेंट है, डीटीसी में, दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन में डिग्री कर रखी है आपने किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से पैंतीस साल एज का क्राइटेरिया रखा गया है। इसके अलावा pump operator, fitter electrical, second class electrical driver, motorman, इन सभी के लिए दिल्ली जल बोर्ड में रिक्रूटमेंट है, जिसमें आपने टेंथ के साथ अगर संबंधित फील्ड में आईटीआई कर रखी है, इलेक्ट्रिकल में कर रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर बात करें मैनेजर की पोस्ट है एक आईटी की, जिसमें कि वैकेंसी सिर्फ एक है, और यहाँ पे अगर आपने मास्टर डिग्री कर रखी है कंप्यूटर एप्लीकेशन में, एमटेक कर रखा है कंप्यूटर एप्लीकेशन में, B BTech computer science IT में कर रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अट्ठारह से पैंतीस साल एज का क्राइटेरिया यहाँ भी रखा गया है। मैनेजर इलेक्ट्रिकल के लिए दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन में रिक्रूटमेंट है, डिग्री कर रखी है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो है बैक्टीरियोलॉजिस्ट की रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि दिल्ली जल बोर्ड के डिपार्टमेंट में आपका जॉब रहेगा। मास्टर डिग्री बायोकेमिस्ट्री वाले, माइक्रोबायोलॉजी वाले, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जूलॉजी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी तरह का एक्सपीरियंस इसमें नहीं मांगा है। टोटल वैकेंसी दो हैं, आप अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी रिक्रूटमेंट है जिसमें एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट मांगे गए हैं, तो उसकी डिटेल जो है आपको Notification में मिल जाएगी। Notification का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल हम लोगों ने इस वीडियो में एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट की बात नहीं करी है। अगर बात करें अप्लाई कैसे करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, जाके अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा 20 अप्रैल के बाद ही आप अप्लाई कर पाएंगे और 9 मई तक आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट डेट्स शुरुआत में मैंने आपको बता दी थी। एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये रखी गई है। Women candidate, S C S T candidate, P W D candidate, ex serviceman, इन सभी के लिए फ़ीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, आप बिना फीस के अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एग्जामिनेशन स्कीम की बात करें तो अलग अलग पोजीशन के लिए अलग अलग सब्जेक्ट है, जिसमें जनरल अवेयरनेस है, जनरल इंटेलिजेंस है, रीजनिंग एबिलिटी है, ये सारे आएंगे। आप आके रीड कर लीजिएगा। और ये टू टायर एग्जामिनेशन आपके होने वाले हैं, टू टायर एग्जामिनेशन होंगे, इसके साथ स्किल टेस्ट होने वाला है जो भी एप्लीकेबल होगा। इसके अलावा दोस्तों और कोई खासी जानकारी यहाँ पे नहीं दी गई है, आप रीड करना चाहते हैं ज़रूर रीड करिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। बढ़िया रिक्रूटमेंट आ रही है Delhi subordinate services selection board की तरफ से। आवेदन 20 अप्रैल को जो है वो शुरू हो रहे हैं, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।